रेवाडी में पारा जमाव बिंदू की ओर है इस जिजन की बात करें तो गुरुवार की जो रात थी दो डिग्री सेल्सेस पारा तर्च किया गर आप समझा जा सकता है कि किस तरह से रेवाडी में जो सर्दी का सितम है लगातार बढ़ रहा है आप तस्वीरों में देख सकते कि किस तरह से जो को रहा है पूरी तरह से चाया हुआ है कही न कहीं जो याद है याद है उस पर भी प्रभावी कर रहा है जो समझा जा सकता है कि किस तरह से जो सर्दी का सितम है लगातार बढ़ता जा रहा है रेवाडी की बात कर ले तो दिसंबर महा में दो बार दो बार पारदऄ्ज किया अब लेकिन जिस तरह से रात की बात करणे तो फारा, दो डिग्री सेस्र पर पसुच गए इस तरह से कोड़ा, कोड़ा और सी Canal कोड़ा और सी तरह ने परेशान्य ये तमाम परेशान्ये pasti को बढ़ा दिया है लोगों पूरी तरह से अस्त व्यास्त है आप देख सकते हैं कि रेवाडी में पारया जो है लगतार गिरता हुआ पारया लोगों की चिंताई बढ़ा रहा है बात कर ले लोगों के जो बढ़ती ठंड के चलते लोग बिमार पढ़ रहे हैं और अस्पतालों की बात के नागरी का अस्पताल में तमाम जो वाइरल बिमारी है ठंड के चलते जो बिमारी होते हैं उनकी जो आकड़ा है वो भी लगतार बढ़ता जा रहा है इतना ही नहीं ब कि पारे किस तरह से जो ठंड है ठंड के चलते लोग परेशान और कहीं न कहीं जन जीवन को पूरी तरह से अस्ति व्यस्त कर दिया गया है तमाम दावे कि आलाव प्रसासन के और से गाइडलान भी जारी कि ठंड से बचाओ क्योंकि मोसम विबाग की बात कर लें आगामी करते हैं अपना महान लेकर कहीं न कहीं क्योंकि द्रस्ता पेहत कम हो जाती है ऐसे में दुलगटनाओं की आसंका बढ़ जाती है ऐसे में इससे भी बचने की जरूरत है हम रिवाडी के अवैसिन पर खड़ें आप देख सकते हैं किस तरह से चार और पोरा चाया हुआ हुआ śmier जा सकता है जिस तरह से बावल के भगत सिंग चोक पर एक मसला सामने आ की व्यक्ति की मोत हो गई और बता ये जा रहा कि ठंड से मोत ही है से में समझा जा सकता है कि रिवाडी में जो सर्दी का सित्म में कितना भेहन कर Website उनका कहा था कि कहीं न कहीं जो ठंड के चलते जो बीमारी हैं उनको बढ़ रही है और कहीं न कहीं बचाव जरूरी है और कहीं न कहीं आने वाले दिनों में करीब एक सब्सक्रा की बाग कर ले तो और ये ठंड बढ़ने की आसंका बताई गई है मोसम विभ्यातियों से लगतार अलर्ट जारी जा रहे है और चताव ने दी जा रहे है कि आने वाले दिनों में ठंड और बढ़ेगी ऐसे में कहीं न कहीं उससे बचने की जरूरत है रिवाडी में जो सुभा रिवाडी में गुरुवार की चुब जम उत्ते हैं तो पता लगता है कि पारा जबाव बिंदू की उस्तों की लगतार फारा निकुष्य गिरता जार। तू डिगरी तरह सद डो डिगरी सर चीड जीरो पर पारा जम जाता है। वहीं धूत्वी और बात करें। जन जीवन के लिए ठंड परेशान करने वालिए, लेकिन खिसानों की बात करने, क्योंकि सर्सों की मुख्य उपज होती है, दक्सरिन अनना की बात रिवाड़ी मेंदर नानों तमाम एरिया की बात करें तो यहां सर्सों और यहों की एक मुख्य उपज हो गी है उसके लिए जो बढ़ती ठंड कहीन की वर्तान सावित हो रही है किसानों के लिए एठंड बहतर कही जा सकते हैं लेकि जिस तरह से लगतार पारा गिर रहा है कहीने की चिंता का विश्या और लोगों को रहत देने के लिए भी कहीने की तमाम प्रियास होने चाहिए और लेकिन जहां रेवाडी जंकसन जहां पर सबसे ज़्यादा लोग पहुंचते हैं जहां पर आज तक इसकी विवस्ता नहीं की गई ऐसे में कहीं लोगों को देखा जा सकते खुले में सोने के दिए मजबूर है ऐसे में जो लगातार जो ठंड का प्रकोफ है लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में कहीं ने कहीं लोगों को अपने सतर पर भी एतियात मरतने की जरूरत है ताकि इस कड़ाकी की ठंड से बचा जा सके हम रेवाडी की अबशिंग चोक पर खड़े हो आप देख सकते हैं इस तरह से यहां पर तमाम जो फिलिक करमी ठंड के बीच अपनी डूडी दे रहें क्योंकि यहां पर कहीं न कहीं दुरगटनाओं की आसंका रहती है जिस तरह से क्योंकि कहिंवा, इस जिस तरह से आने वाले धन बढ़ने की बात मुंत साइब लगात दोलसिं नियुक्त साइब जरूरी है कि ए ठंड से बचाओ के लिए त्माम परयास कीने चाहीं कि हमारी और से बचाओं के यहां इसा बीच लिए प्रयास निखल J. कि तमाम घर से निकलने से पहले पोगलाइट समय तमाम जो विवस्ता इवान चालक उन्पर ध्यान दे ताकि जो हादसों से बचा जा सके